नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में। और आज वीडियो गुरु में हम लोग बात करने वाले हैं टाइम एंड वर्क की। कार्य और समय का अभी तक हम लोगों ने क्या किया है, एक बेसिक कॉन्सेप्ट देखा है, बेसिक अप्रोच की बात करी है। आज उसी में आगे हम लोग बात करेंगे कुछ और कॉन्सेप्ट और सवालों की। तो ज्यादा समय ना लेते हुए सीधे चलते हैं सवालों की तरफ और देखते हैं आज क्या सवाल है आपके लिए। तो लाते हैं सबसे पहला सवाल आप सबके सामने। तो सबसे पहला सवाल ये रहा। अब पहला सवाल क्या कह रहा है, five man and eight boys can complete a work in eight days. क्या कहा गया, पहला स्टेटमेंट कह रहा है पांच आदमी और आठ लड़के, एम मतलब मैन, बी मतलब बॉयज, ठीक है। Five man and eight boys can complete a work in eight days, यानी ये किसी काम को आठ दिन में कर सकते हैं। Six man and four boys can complete the same work in twelve days. क्या कहा जा रहा है, छह आदमी और चार लड़के, छह आदमी और चार लड़के उसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, बारह दिन में कर सकते हैं। कितने दिन में कर सकते हैं, बारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है। In how many days can eight boys complete the same work, कितने दिन में वही काम आठ लड़के कंप्लीट कर सकते हैं। तो हमारे पास एक कंडीशन आई है। इस कंडीशन में हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस कंडीशन में हम सबसे पहले मैन और बॉयज के बीच का एक रिलेशन डिफाइन करेंगे। अब इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो चार से ये चला जाएगा दो बार, चार से ये चला जाएगा तीन बार। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे ये दोनों दो दो के मल्टीपल है, तो दो से आपने इसको भी डिवाइड कर दिया, ये चला जाएगा तीन बार, दो से ये चला जाएगा आपका दो बार। अब इक्वेशन क्या बनी, five man plus eight boys equal to, ये आपका हो जाएगा nine man plus six boys. ये कंडीशन आ रही है। पहली कंडीशन क्या आ गई आपकी, three into three nine, nine, three two ज़ा सिक्स। तो आपको पता चला पांच आदमी आठ लड़के बराबर हो रहा है नौ आदमी प्लस छह बॉयज। तो अगर मैन इधर आ जाएगा तो आप क्या कह सकते हैं, ये इधर आएगा two boys equal to four man, या आप कह सकते हैं one boys equal to two man. हमारे पास क्या आ गया, एक लड़का दो आदमी के बराबर है, one man equal to two, one boy equal to two man आ रहा है। अब कह रहे हैं यहाँ पे क्या, in how many days eight boys can complete this work. तो अब हमें क्या पता है, एक लड़का दो आदमी के बराबर है, तो हम क्या कहीं पर दो आदमी के फॉर्म में, अगर मैं यहां पे बात करूं, देखो ध्यान से, छह आदमी है, तो अगर मैं आपसे कहता हूं यहां पे तीन का मल्टीप्लाई कर दूं, यहां पे तीन का मल्टीप्लाई कर दूं, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, three boys equal to six में। कंडीशन क्या आ जाएगी, three boys equal to six में। तो अगर मैं यहां पे कहता हूं कि छह आदमी की जगह मैं तीन लड़के रख लूं प्लस चार बॉयज हैं यानी सात, जब सात लड़के काम करते हैं, कितने लड़के काम करते हैं? जब सात लड़के काम करते हैं तो काम कितने दिन में पूरा हो रहा है? बारह दिन में। अब आपसे क्या कहा जा रहा है? जब आठ लड़के काम करेंगे, कितने लड़के काम करेंगे? आठ लड़के काम करेंगे तो काम कितने दिन में पूरा होगा? पहले हमने क्या किया? पहले हमने इक्वेशन को सॉल्व किया तो हमारे पास मैन और बॉयज के बीच में रिलेशन आ गया। वहां से हमने कोई एक कंडीशन पिक करी। अभी मैंने ये वाली कंडीशन पिक करी है, आप चाहे तो ऊपर वाली भी पिक कर सकते हैं, कोई अलग आंसर नहीं आएगा, वही आंसर आएगा। तो यहां से आपको पता चला सात लड़कों की कंडीशन आ रही है पहले में, तो सात लड़के बारह दिन में कर रहे थे, आठ लड़के कितने दिन में करेंगे? ये आपका तीन बार चला जाएगा, ये दो बार चला जाएगा, three into seven, seven three ज़ा twenty one divide by two, यानी कि टेन पॉइंट फाइव आंसर आ गया। नंबर ऑफ डेज कितने आ गए? Ten point five. Option four is the right answer. Clear है? तो इस तरीके के सवालों में हमें क्या पता चला? इस तरीके के सवालों में हमें पता चला पहले दो कंडीशंस जो हमें दी गई है उन्हें इक्वेट करके मैन और बॉयज के बीच में या दो अलग-अलग जो फॉर्म में आपको दिया गया है उनके बीच का रिलेशन फाइंड आउट करते हैं, फिर एक इक्वेशन को किसी एक फॉर्मेट में डिस्क्राइब करते हैं और फिर कंपैरिजन करते हैं। एक और सवाल देखते हैं। अब इस सवाल में क्या कहा जा रहा है? Six man and eight boys. कितने आदमी? Six man plus eight boys, ठीक है, can do a piece of work in ten days. ये किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं। And twenty six man and forty eight boys. कितने man? Twenty six man and forty eight boys, ठीक है, can do the same work in two days. इसी काम को दो दिन में कर सकते हैं। क्लियर? अब ये कह रहे हैं फिफ्टीन बॉयज, तो पहले तो हमें मैन और बॉयज के बीच में रिलेशन फाइंड आउट करना है। दो से मैंने इसे डिवाइड कर दिया, ये पांच बार चला गया, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो मुझे पता चला thirty man plus five eight ज़ा forty, forty boys equal to twenty six man plus forty eight boys. ये इधर आएगा तो आपके पास क्या आ जाएगा? Four man equal to eight boys, या आप कहेंगे one man equal to two boys. फिर वही कंडीशन आ गई, एक आदमी दो लड़कों के बराबर हो गया। अब हमें क्या कहा गया है? Fifteen man and twenty boys. तो हमने आपसे क्या कहा, हम किसी एक चीज में कन्वर्ट करते हैं। अगर मान लीजिए मैंने पहले वाला केस लिया, पहले वाला केस लिया तो मुझे यहाँ पे कितने दिख रहे हैं? मुझे यहाँ पे छह मैन दिख रहे हैं। तो छह मैन को मैं क्या कर सकता हूँ, छह का इधर मल्टीप्लाई कर दूं, छह का इधर मल्टीप्लाई कर दूं, तो मेरे पास कंडीशन क्या आ जाएगी, six man equal to twelve boys. तो पहले केस में क्या हो जाएगा, ट्वेल्व प्लस एट, यानी ट्वेंटी बॉयज थे पहले केस में। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो क्या लिखा है, fifteen man and twenty boys, तो फिफ्टीन मैन का मतलब क्या हो जाएगा, पंद्रह इंटू एक man equal to two boys into fifteen, यानी कि पंद्रह मैन बराबर हो जाएँगे थर्टी बॉयज के। पंद्रह मैन बराबर हो जाएँगे किसके, थर्टी बॉयज के। तो अब आपने एक पहली कंडीशन देखी तो आपको पता चला बीस लोग थे, कितने बॉयज थे, बीस। बीस बॉयज अगर काम करते हैं तो काम दस दिन में पूरा हो जाता है। यहाँ पे कितना दे रखा है, दस दे रखा है। तो बीस बॉयज जब काम करते हैं तो काम दस दिन में हो जाता है। अब कितने बॉयज काम कर रहे हैं, इस पंद्रह मैन का मतलब आ रहा है थर्टी बॉयज और बीस बॉयज ये हैं, थर्टी प्लस ट्वेंटी फिफ्टी, यानी जब पचास लड़के काम करेंगे तो काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, पांच से चार बार, डी की वैल्यू आपकी आ गई फोर, यानी option one four is the right answer. Option one fourth is the right answer. तो पहले हमने क्या किया, हमने इक्वेशन दोनों को इक्वेट किया। जब इक्वेशन इक्वेट किया तो हमारे पास मैन और बॉयज के बीच में रिलेशन आया। वहाँ से हमने एक इक्वेशन में मैन की वैल्यू निकाल के पुट करी तो वो टोटल बॉयज में कन्वर्ट हो गई। इसी प्रकार से मैन को बॉयज से रिप्लेस किया तो ये पूरी वैल्यूज बॉयज में रिप्लेस हो गई। दोनों कंडीशन को इक्वेट किया, नंबर ऑफ डेज आ गए हमारे पास, डेज आ गए कितने, चार। नंबर ऑफ डेज कितने आ गए हमारे पास, चार आ गए। चलिए बहुत बढ़िया, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है sixteen women take twelve days to complete the work. क्या कहा जा रहा है, सोलह औरतें बारह दिन में किसी काम को पूरा कर सकती हैं, which can be completed by twelve men in eight days. यही काम बारह आदमी आठ दिन में कर सकते हैं। अब देखिए बारह से बारह कैंसिल, आठ से दो बार, तो two women equal to one man, ये कंडीशन आ गई हमारे पास। अब कह रहे हैं sixteen man started working after three days, ten man left. अब देखो एक अप्रोच हमारी क्या जाती है, एक अप्रोच हमारी ये जाती है कि जब बारह आदमी काम करते हैं आठ दिन, तो सोलह आदमी कितने दिन में ये काम पूरा करेंगे, तो आपको पता है आठ से दो छह दिन, यानी जब सोलह आदमी काम कर रहे थे तो छह दिन में काम पूरा हो जाना चाहिए था। पर क्या हुआ, अब तीन दिन काम करने के बाद, तीन दिन का काम, यानी सोलह आदमी का तीन दिन का काम हो चुका है, तो सोलह आदमी के लिए कितने दिन का काम बचा है, तीन दिन का काम बचा है। सोलह आदमी हमने निकाला, अगर पूरा काम करते यहाँ पर तो छह दिन में करते। यहां से हमने क्या निकाला, सोलह आदमी अगर पूरा काम करते तो कितने दिन में करते, छह दिन में करते। इस छह में से तीन दिन का काम हो चुका है, इस छह में से तीन दिन का काम हो चुका है, यानी सोलह आदमियों के लिए तीन दिन का काम बचा है। अब क्या हुआ, इन सोलह आदमियों के लिए जो तीन दिन का काम बचा है उसमें कंडीशन क्या आ रही है, अब मैन में ही कन्वर्ट करके रखेंगे तो हटा दे रहे हैं। हम ये मान ले रहे हैं कि 16 मैन के फॉर्म में चल रहा है, 16 आदमियों के लिए 3 दिन का काम बचा है। अब ये काम कौन करेगा? यहां पे अब कहा जा रहा है इन 16 आदमियों में से 10 आदमी काम छोड़ के चले गए, यानी 6 आदमी करेंगे। 16 में से 6 आदमी, 10 आदमी चले गए तो 6 आदमी हो गए। अच्छा, दूसरी कंडीशन क्या आ रही है, और इनकी जगह 4 वुमेन आ गई। इनकी जगह कितनी आ गई? 4 वुमेन। अब आपको पता है 2 वुमेन बराबर है 1 मैन के, 2 वुमेन बराबर है 1 मैन के, तो 4 वुमेन किसके बराबर हो जाएगा? ये 2 है, इसका डबल करोगे तो 4 हो जाएगा, तो 1 का डबल 2। तो आपने कहा 4 वुमेन 2 मैन के बराबर, 4 वुमेन 2 मैन के बराबर, यानी अब इसके इक्वल में क्या आएगा, 6 आदमी बचे थे, दो, दो आदमी और आ गए, ये मिलकर ये काम कितने दिन में करेंगे? सिक्स प्लस टू एट होता है, 8 से 16 चला जाएगा 2 टाइम्स, डी की वैल्यू आ गई 6, डी की वैल्यू क्या आ गई 6। Option second is the right answer. तो अब इस सवाल में हमने क्या किया, इस सवाल में हमने सबसे पहली कंडीशन को सॉल्व किया था, 16 women into twelve days equal to eight man, sorry twelve man into eight days. यहां से हमारे पास कंडीशन क्या आई कि 2 women equal to 1 man. फिर हमसे कहा गया 16 आदमी किसी काम को 3 दिन तक करते हैं, तो हमने कहा अगर 12 आदमी किसी काम को, 8 था नहीं, 12 आदमी किसी काम को 8 दिन में करते हैं तो 16 आदमी उसी काम को कितने दिन में करेंगे? यहां पे हमारे डेज की संख्या आ गई 6। अब हमें पता चला इस 6 में से 6 दिन के काम में से 3 दिन का काम हो गया, 6 दिन के काम में से 3 दिन का काम हो गया, यानी केवल 3 दिन का काम बचा है। लेकिन इन 16 आदमी में से 10 आदमी चले गए और 4 वुमेन आ गई, तो 4 वुमेन का मतलब क्या होता है? 2 मैन। 4 वुमेन का मतलब क्या होता है? 2 मैन। कहां से? यहां से हमने देखा 4 वुमेन चाहिए तो 2 का मल्टीप्लाई इधर, 2 का मल्टीप्लाई इधर। तो अब हमें क्या पता चला, आपके पास 8 आदमी हैं। अब आपके पास कितने आदमी हैं? 8 आदमी हैं। अगर 16 आदमी ये काम करते तो 3 दिन में कंप्लीट कर सकते थे। 16 आदमी अगर बचा हुआ काम करते तो 3 दिन में कंप्लीट कर सकते थे, लेकिन आदमी है 8 तो कितने दिन में कंप्लीट करेंगे? तो आदमी ये काम 6 दिन में कंप्लीट कर लेंगे। आदमी ये काम 6 दिन में कंप्लीट कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है a man, a woman and a boy complete some work in 20 days, 30 days and 60 days. क्या कहा जा रहा है? एक आदमी, one man into 30 days equal to, फिर एक, आ, लड़का, एक औरत, 1 वुमेन इंटू 30 डे, ये 20 था, ये 30 है, और 1 One man into twenty days, one women into thirty days and one boy into sixty days. तो यहाँ से आप मैन, वुमेन और बॉय के बीच का रिलेशन निकाल सकते हैं। जीरो कॉमन आ रहा है, जीरो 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 कैंसिल कर दिया, तो आप कह सकते हैं two man equal to three women equal to six boy. How many boy should be added to help two man. अब दो मैन का मतलब क्या हो सकता है? दो मैन का मतलब दो मैन नहीं, बॉयज के फॉर्म में बताना है। हाउ मैनी बॉयज कह रहे हैं, तो दो मैन कितने के बराबर है? दो मैन छह बॉयज के बराबर है। तो यहाँ पे आप क्या कह सकते हैं, दो मैन छह बॉयज के बराबर, ठीक है, प्लस, ठीक है, एट वुमेन, एट वुमेन कितने के बराबर होगी? आपको पता है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, तीन औरतें छह ब-, लड़कों के बराबर है, यानी एक औरत दो लड़कों के बराबर होना चाहिए, तीन छह के बराबर, एक दो के बराबर। तो आपको पता है एट वुमेन की बात हो रही है, तो एट वुमेन कितने के बराबर हो जाएगा? सिक्सटीन बॉयज के बराबर। एट वुमेन कितने के बराबर हो जाएगा? सिक्सटीन बॉयज के बराबर। तो two man plus eight women plus, हमें नहीं पता कितने लड़के हैं, हमने मान लिया एक्स बॉयज हैं, तो इसको अगर बॉयज में करेंगे तो सिक्स बॉयज, इसको अगर बॉयज में करेंगे तो कितने हो जाएंगे, अ, सिक्सटीन बॉयज, और इसकी वैल्यू हमें पता नहीं, पर हमें पता है एक्स बॉयज होगा, ठीक है। अब हमें पता है अगर इस तरीके से काम होता है तो काम दो दिन में पूरा हो जाता है, तो इसको हम क्या कह सकते हैं, ट्वेंटी टू प्लस एक्स लोग जब दो दिन काम करते हैं तब एक लड़के के द्वारा साठ दिन में किए गए काम के बराबर काम हो जाता है। तो दो से ये चला जाएगा तीस बार, एक्स की वैल्यू हो जाएगी थर्टी माइनस का ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू इधर आएगा, थर्टी माइनस ट्वेंटी टू, एक्स की वैल्यू एट आ जाएगी, एक्स की वैल्यू एट आ जाएगी। क्लियर है? तो हमने क्या किया, पहले मैन, वुमेन और बॉय का बीच में रिलेशन निकाला, जब वो रिलेशन आ गया वहां से फिर हमने क्या किया, दो आदमी दो बॉ-, आठ औरतों को बॉयज में कन्वर्ट किया। क्यों किया? क्योंकि हमसे नंबर ऑफ बॉयज पूछे गए थे, और फिर उसे बॉयज वाली कंडीशन से कंपेयर कर लिया, आंसर आपका आ गया। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है the time taken by four man to complete a job. चार आदमी किसी काम को करने में जितना समय ले रहे हैं वो दुगना है जब वो काम पांच बच्चे करते हैं। तो पांच बच्चे अगर किसी काम को एक दिन में करते हैं तो चार आदमी इसी काम को दो दिन में करेंगे। यही तो कह रहा है the time taken by four man to complete a job is double the time taken by five children to complete the same job. अगर पांच लड़के इसे एक दिन में काम, बच्चे इसे एक दिन में कर रहे हैं तो दो चार आदमी इसे दो दिन में करेंगे। यहां से हमारे पास रिलेशन क्या आ गया, eight man equal to five children, eight man equal to five children. Each man is twice as fast as a woman.
एक आदमी दो औरतों के बराबर है, twice as fast as a woman, तो एक आदमी दो औरतों के बराबर है। How long will 12 men, 10 children and 8 women will take to complete a job given that one child that a child would finish the job in 20 days. अब देखो हम क्या कर सकते हैं, हम इसे या तो मैन में कन्वर्ट कर सकते हैं या चाइल्ड में। अभी मैन में कन्वर्ट करना हमारे लिए आसान क्यों रहेगा, क्योंकि हमारे पास मैन का रिलेशन दोनों जगह है, सही है। तो अगर मैं कहूं 12 मैन 10 चिल्ड्रन, क्या कहा जा रहा है, 12 मैन प्लस 10 चिल्ड्रन प्लस कितना, 8 वुमेन। तो अब आप देखो 12 आदमी एज इट इज 12 रहेंगे, 10 चिल्ड्रन, 5 लड़के 8 आदमियों के बराबर है, तो 10 लड़के या 10, अ, चिल्ड्रन कितने के बराबर हो जाएंगे, 16 आदमियों के बराबर हो जाएंगे। तो ये 10 चिल्ड्रन मैन में कन्वर्ट किया, 16 हो गया। अच्छा, 2 वुमेन एक आदमी के बराबर है, तो 8 वुमेन, यानी यहां पे 4 गुना हुआ तो इसका भी 4 गुना हो जाएगा, 8 वुमेन 4 आदमियों के बराबर। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, 32। ठीक, अब ये कह रहे हैं given that a child would finish the job in 20 days, अगर चाइल्ड इसे 20 दिन में कर रहा है, एक चाइल्ड इसे 20 दिन में कर रहा है, तो हमें क्या पता चला, एक चाइल्ड को हम क्या ले सकते हैं, आपको पता है 8 मैन इक्वल टू 5 चाइल्ड, तो 1 चाइल्ड इक्वल टू 8 बाय 5 मैन। ठीक है, तो 32 आदमी इस काम को कितने दिन में करेंगे, जब एक चाइल्ड की जगह 8 बाय 5 मैन रखा, इस काम को 20 दिन में करते हैं, तो 5 से 4 बार, एट फोर ज़ा thirty two, thirty two cancel, D की वैल्यू आ गई 1, आंसर आपका हो गया ऑप्शन 1। आंसर आपका क्या हो गया, ऑप्शन 1। क्लियर है? तो हमारे पास दो कंडीशन आ रही थी, एक मैन और चाइल्ड, एक मैन और वुमेन। हमने उन दोनों को कंपेयर किया और फिर वहां पे सॉल्व कर लिया। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है आप सभी के लिए। चलिए तो इस सवाल को देखते हैं। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, contractor was engaged to construct a road in 16 days. एक कंस्ट्रक्टर, कॉन्ट्रैक्टर था जो किसी रोड को बनाने के लिए एंगेज होता है। अब कहा, कहा जा रहा है कि ये 16 दिन के लिए लगाया गया। A contractor was engaged to construct a road in 16 days. After working for 12 days with 20 labour, it was found that only 5 by 8. अब मैंने आप लोग को क्या बताया था, जब भी काम आपको 5/8 या इस तरीके से फ्रैक्शन में दिया जाए, काम कभी भी आपको अगर फ्रैक्शन में दिया जाए, हम क्या करते हैं, नीचे वाले को टोटल वर्क मान लेते हैं। हम नीचे वाले को टोटल वर्क मान लेते हैं। फायदा क्या होता है इससे, इससे हमें पता चला कि जब 20 मजदूर 12 दिन काम करेंगे तो वो 5 काम कर लेंगे, या 8 मीटर की रोड है तो 5 मीटर रोड बना देंगे। अब वो कह रहे हैं to complete the road in stipulated time, यानी निर्धारित समय में अगर उसे करना है तो कितने मजदूर और लगाने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा लेबर रिक्वायर्ड पूछी जा रही है। तो अब देखिए यहाँ पे हमें नहीं पता मैन कितने होंगे, हमने कहा एम मजदूर लगे होंगे। अब निर्धारित समय में यानी 16 दिन में काम करना था, 12 दिन काम हो चुका है, तो कितने दिन का काम बचा है, 4 दिन का। तो अब आपको पता है एम मैन लगाए जाए अगले 4 दिनों के लिए, तो बचा हुआ कितना काम, 3। क्यों? क्योंकि मैंने माना था 8 मीटर की पूरी रोड है जिसमें से 5 मीटर बन चुकी है, बची कितनी होगी, 3। मैंने क्या कहा, फाइव बाय एट है ना, तो ये जो 8 है इसे हम टोटल रोड मान लेंगे, यानी 8 मीटर की या 8 किलोमीटर की टोटल रोड है। इस 8 किलोमीटर में से 5 किलोमीटर रोड बन चुकी है, तो बची कितनी रोड होगी, 3। अब आपने इसे सॉल्व करने का प्रयास किया तो 5 से ये चला जाए 4 बार, 4 से ये चला जाएगा 4 बार, 3 इधर मल्टीप्लाई हो गया, एम की वैल्यू आ गई 36। पर क्या 36 हमारा आंसर है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पूछा गया एक्स्ट्रा लेबर कितनी होगी, तो आपको पता है 36 में से 20 मजदूर पहले थे, 36 में से 20 मजदूर तो पहले ही लगे हुए थे। अब इसमें कितने मजदूर और लगाए गए, अब 16 मजदूर इसमें और लगाए गए, यानी ऑप्शन फोर्थ 16 is the right answer. सही है। तो इस तरीके के सवाल आपके पास आएँगे, आप बड़ी आसानी से कर लेंगे। आगे देखते हैं, आगे क्या कहा जा रहा है, there is a provision of 190 days for a camp of 4000 people. तो हमें पता है अगर 4000 लोग खाना खाते हैं तो 190 दिन तक खाना चलता है। आफ्टर 30 डेज 800 मैन वेंट आउट। अब क्या हुआ, इसमें से कितने आदमी चले गए, 800 आदमी चले गए, यानी 3200 आदमी बचे। अच्छा, 190 में से, 190 में से 30 दिन का खाना खाया जा चुका है, यानी कि 160 दिन का खाना बचा। 90 में से 190 में से 30 दिन का खाना खा लिया, 4000 लोग तीन, 30 दिन तो रहे, एक महीना रहे ना, तो 190 में से ये 30 दिन का खाना खत्म। अब आपको पता है कि अगर 4000 लोग रहते पूरे समय, कितने पूरे समय, जो बचा हुआ 160 दिन, अगर पूरे समय रहते यानी बचे हुए 160 दिन रहते, तो 4000 आदमी अगर बचे हुए 160 दिन रहते, ठीक है, तो खाना पूरा खत्म हो जाता। अब कितने आदमी रह गए, लेकिन 3200 आदमी रह गए। ये कितने दिन तक रहेंगे, तो खाना खत्म हो जाए। अब दोनों जगह बचा हुआ है खाने की तो बात हो रही है, तो वर्क क्या हो गया, इस समय सेम हो गया। ये भी 160 दिन का खाने की बात हो रही है, ये उतने ही खाने को खत्म करने की बात हो रही है। तो अब आपने देखा दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, सोलह से दो बार, दो से दो सौ बार, ठीक है। तो बचा हुआ खाना कितने दिन तक चलेगा? How many days will the food preserve the rest of me, rest of meal for the rest of the camp? तो कितने दिन तक रहेगा? 200 दिन तक रहेगा। शिविर में अब बाकी भोजन से शेष पुरुषों को कितने दिन भोजन प्रदान करेंगे? तो कितने दिन प्रदान करेंगे? 200 दिन। क्लियर है? देखो फिर से बता रहा हूं क्या किया। देखो 4000 आदमी अगर किसी खाने को खाते तो 190 दिन तक चलता। अब ये 190 की जगह में 30 दिन का खाना खाया जा चुका है, यानी 160 दिन का खाना बचा। अगर 4000 आदमी रहते शिविर में तो 160 दिन तक खाना चलता, तो खाना कितना होता? 4000 इंटू एक सौ साठ। लेकिन अब इसमें से 800 लोग चले गए, यानी कितने लोग बचे होंगे? 3200 लोग बचे होंगे। 4000 में से 800 लोग चले गए, 3200 लोग बचे। अब इस 3200 का जो खाना है वो कितने दिन चलेगा? आप इसे सॉल्व करो तो दो जीरो से आप कहेंगे दो जीरो कैंसिल, बत्तीस सोलह से दो बार, दो से चार सौ, दो सौ बार, तो नंबर ऑफ डेज आपके कितने आ गए? 200। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। चलिए तो इस सवाल में देखिए क्या कहा जा रहा है, if six man earn eight forty rupees in one week. क्या कहा जा रहा है? छह आदमी एक हफ्ते में कितने दिन? सात दिन। इसमें कितने रुपए कमा रहे हैं? आठ घंटे रोज काम करके 840 रुपए कमा रहे हैं। अब ये जो 840 रुपए कमाते हैं ये वर्क मान लो, ये 840 रुपए जो कमा रहे हैं ये वर्क मान लो, यानी इस हिसाब में इनका काम चल रहा है। तो क्या कहा जा रहा है? नौ आदमी विल रिसीव, कितने आदमी हो गए? नौ आदमी, ठीक है, will receive in one week, एक हफ्ता यानी सात दिन, working six hours a day, कितना रुपए कमाएंगे? अब आपने देखा सेवन से सेवन कैंसिल, सिक्स से सिक्स कैंसिल, आठ से आपने इससे डिवाइड किया तो one zero five times, D की वैल्यू क्या हो गई? One zero five into nine, यानी कि पैंतालीस नौ, नौ सौ पैंतालीस, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन वन जा नाइन, तो नाइन फोर्टी फाइव यानी कि option second is the right answer. Nine forty five option second is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल बहुत ही प्यारा सा सवाल है, बहुत ही कैलकुलेटिव सवाल है, पर आप लोग को सॉल्व करने में बहुत मजा आएगा। देखिए यहां पे क्या कहा जा रहा है, बारह आदमी और आठ औरतें, कितने आदमी? बारह आदमी और आठ औरतें ग्यारह दिन आ, काम करती हैं तो कितने रुपए कमाते हैं? One three six four zero. अगर छह आदमी और दस औरतें, ठीक है, six man plus ten women, तो कितना कमा रहे हैं? फिफ्टीन डेज में one three eight double zero कमा रहे हैं। क्लियर? अब पहले तो हमें यहां से क्या करना पड़ेगा, मैन और वुमेन के बीच में रिलेशन फाइंड आउट करना पड़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, इलेवन से मैंने इसे डिवाइड किया तो ये कितनी बार जाएगा, इलेवन वन जा इलेवन, टू बचा ट्वेंटी सिक्स, इलेवन टू जा वन ट्वेंटी टू, फोर बचा फोर्टी फोर, ठीक है। अच्छा, पंद्रह से मैंने इसे डिवाइड कर दिया तो फिफ्टीन नाइन जा वन थर्टी फाइव, तीन बचा तीस, फिफ्टीन टू जा थर्टी, ठीक है। अच्छा, फोर से इसे डिवाइड किया, फोर से ये चला गया थर्टी वन टाइम्स, फोर से ये चला गया ट्वेंटी थ्री टाइम्स। अच्छा, और क्या कट सकता है, आप देखिए ऊपर दो कॉमन आ जाएगा तो दो से छह बार, दो से चार बार, दो से तीन बार, दो से पांच बार, ठीक है। अब ट्वेंटी थ्री का इधर मल्टीप्लाई किया तो सिक्स थ्री जा एटीन और वन कैरी सिक्स टू जा twelve, one thirty eight man आ गया, plus twenty three into four ninety two women आ गया, ठीक है। इक्वल टू यहां पे आपका कितना हो जाएगा, thirty one into three ninety three man plus ये आपका कितना हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, वन फिफ्टी फाइव वुमेन। अब यहां से ये इधर जाएगा तो सात और आठ, फोर्टी फाइव मैन हो जाएगा, इक्वल टू इधर जाएगा आठ और पचपन, तिरसठ औरतें हो जाएगा, ठीक है। क्या किया मैंने यहां पे देखिए 93 इधर आया तो न-, सात जोड़ा तो 100 और अड़तीस, 38 यहां था ना 138, तो 100 से 38 ज्यादा है, सात यहां कम है तो 38 प्लस 7 45, यहां पे 8 है तो सिक्स फिफ्टी फाइव ये था, 55 प्लस 8 63। 9 से मैंने डिवाइड किया तो 9 से ये चला जाएगा 5 बार, 9 से इसे डिवाइड किया ये चला जाएगा 7 बार, तो आप कह सकते हैं 5 मैन इक्वल टू 7 वुमेन। एक स्टेटमेंट मेरे पास ये आ गया, क्या आ गया, 5 आदमी 7 औरतों के बराबर है, 5 आदमी 7 औरतों के बराबर है, पहला स्टेटमेंट आ गया। अब कह रहे हैं इन हाउ मेनी डेज, यहां पे मैं लिख ले रहा हूं 5 man equal to 7 women, in how many days 10 men and 15 women can earn rupees eight seven four double zero. तो पहला यहां से मुझे क्या पता चला, अगर 5 आदमी दस सात औरतों के बराबर है तो 10 आदमी 14 वुमेन के बराबर होगा, 10 आदमी 14 वुमेन के बराबर होगा। तो यहां से मुझे क्या पता चला, अगर 10 मैन प्लस 15 वुमेन है तो इसको मैं क्या मान सकता हूं, 14 वुमेन प्लस 15 वुमेन यानी 29 वुमेन।
अच्छा, अब मेरे को एक स्टेटमेंट को कन्वर्ट करना है, किसको करूं? यहां पे देखो, यहां पे कैलकुलेशन आसान दिख रही है तो इसी को कन्वर्ट कर लेते हैं। वन एट डबल जीरो दिख रहा है, one three eight double zero, तो हम लोग इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। तो हमें क्या पता है, सिक्स मैन को हमें किसमें कन्वर्ट करना है, वुमेन में। अच्छा, एक मैन कितने के बराबर हो सकता है, सेवन बाय फाइव, तो सिक्स मैन कितने के बराबर हो जाएंगे, six by seven divide by five, यानी फोर्टी टू बाय फाइव। तो अब इसे इसमें ऐड कितना करेंगे, आपके पास था six man plus ten women, तो इसको हम लोग क्या मानेंगे, सिक्स को मान लेंगे forty two by five plus ten, यानी five into ten fifty, fifty plus forty two, ninety two by five हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नाइंटी टू बाय फाइव हो जाएगा। तो हमें क्या पता चला, जब ninety two by five women कितने दिन काम करती हैं, पंद्रह दिन काम करती हैं, तो one three eight double zero काम हो जाता है, one three eight double zero काम हो जाता है। अगर, अगर यहां पे आपका कितना आ रहा है, ट्वेंटी नाइन वुमेन, कितना, ट्वेंटी नाइन वुमेन काम करे, ठीक है, ट्वेंटी नाइन वुमेन काम करे, कितने दिन काम करे हमें नहीं पता, हमें निकालना है, तो इन्हें eight seven double zero rupees मिल जाए। अब देखिए फाइव से मैंने इसे डिवाइड कर दिया तो ये थ्री टाइम्स चला गया, दो जीरो से दो जीरो चला गया, ट्वेंटी नाइन थ्री जा एट्टी सेवन, तीन से ये चला गया, तीन से आपने इसे डिवाइड किया, तीन से ये कितनी बार जाएगा, फोर, वन बचा, eighteen, six, forty six, forty six से नाइन्टी टू चला जाएगा दो बार, तो डी की वैल्यू आपकी आ गई सिक्स। डी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स आ गई, यानी option fourth is the right answer. मैंने आपसे कहा ना, ये सवाल आपका वैसे देखने में बहुत छोटा है पर बड़ा कैलकुलेटिव है, देखने में छोटा है पर बहुत कैलकुलेटिव है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, man, women and children are employed to do a work in proportion of three to one, यानी आदमी, औरत और बच्चों की जो संख्या है वो three ratio two ratio one है। And their wages per person, और इनको जो पैसा मिल रहा है, वेजेस जो है उनके बीच का जो रेशियो है वो है five ratio three ratio two. When ninety man are employed, नब्बे आदमी काम पर लगाए जाते हैं। अब नब्बे आदमी का मतलब है ये तीन रेशियो नब्बे के बराबर, तो ये दो रेशियो कितने के बराबर हो जाएगा, साठ के बराबर हो जाएगा। ये एक रेशियो कितने के बराबर हो जाएगा, तीस के बराबर। सी, तीन रेशियो नब्बे के बराबर, तो एक रेशियो तीस के बराबर, एक रेशियो तीस के बराबर। तो अब आपको क्या पता चला, नब्बे आदमी को फाइव एक्स रुपीज मिल रहे हैं, प्लस साठ आदमियों को थ्री एक्स रुपीज मिल रहे हैं, ठीक है, प्लस दो, सॉरी, एक आ, सॉरी तीस लड़कों को टू एक्स के हिसाब से पैसा मिल रहा है। और जब ऐसा होता है तो वन जीरो थ्री फाइव जीरो पैसा मिल जाता है। तो हम लोगों ने इसे सॉल्व किया, ये आपका कितना हो गया फोर फिफ्टी एक्स प्लस ये आपका कितना आ गया एक सौ अस्सी एक्स प्लस ये कितना आ गया सिक्सटी एक्स, और ये मिला के आपका हो जा रहा है वन जीरो थ्री फाइव जीरो। एक जीरो कॉमन आ रहा है, सब में कैंसिल आउट कर दिया। सिक्स और एटीन, सिक्स प्लस एटीन कितना हो जाएगा twenty four, twenty four plus forty five, ये आपका आ जाएगा सिक्सटी नाइन एक्स बराबर हो जाएगा वन जीरो थ्री फाइव के। सिक्सटी नाइन एक्स बराबर हो जाएगा वन जीरो थ्री फाइव के। तो पहले हमने इसे कितने से डिवाइड कर दिया, तीन से डिवाइड कर दिया, ये ट्वेंटी थ्री टाइम्स चला जाएगा। तीन से इसे डिवाइड किया तो ये थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन थर्टीन, थ्री फोर ज़ा, और आपका कितना बचेगा फाइव। ठीक है, सही हो। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थर्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व हो जाएगा, वन बचेगा, वन थर्टी फाइव हो गया। अब यहां से आप देखिए ट्वेंटी थ्री से इसे डिवाइड करें तो ट्वेंटी थ्री वन ज़ा ट्वेंटी थ्री, आपका कितना बचा ग्यारह, एक सौ पंद्रह, तो ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन, तो एक्स की वैल्यू आ गई फिफ्टीन। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फिफ्टीन। आपसे क्या पूछा जा रहा है, find the daily wages of a man. एक आदमी को कितना मिल रहा है, पांच मिल रहा है, तो पांच इंटू पंद्रह पिचहत्तर। एक पुरुष को कितना मिलेगा, पिचहत्तर मिलेगा। एक पुरुष को कितना मिलेगा, पिचहत्तर मिलेगा। क्लियर है बात? तो आंसर हमारा आ जाएगा ऑप्शन वन सेवेंटी फाइव। चलिए, तो इसी के साथ आज के सेशन को करते हैं समाप्त। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको मजेदार लगा होगा। टाइम एंड वर्क के जो कॉन्सेप्ट है वेजेस वाले, वो भी आपके क्लियर हुए होंगे। कैसे मैन और वुमेन के बीच में रिलेशन बनाते हैं यहाँ पर, वो भी आपको क्लियर हुआ होगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही। अगले क्लास में मिलेंगे तो बात करेंगे और भी नए सवालों की और भी नए कॉन्सेप्ट की। अगर वीडियो गुरु आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो गुरु के शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सके। पर अभी के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अगली मुलाकात तक के लिए take care and enjoy yourself.